अब मुगलों का शासन नहीं है और कि अब इसमें किसी प्रकार की क्षति पहुंचा सकते हैं। जो क्षति पहुंचाया जाएगा वो सीधा जाएगा कब्रिस्तान में। और सब सब यहाँ मारे गए और उनका कब्रिस्तान यहाँ बन गया। उटपटांग बातें बोल रहे हैं, वह उदित राज का जो सोच है वो बिल्कुल घटिया है सोच। अब मुगलों का शासन नहीं है और कि अब इसमें किसी प्रकार की क्षति पहुंचा सकते हैं। जो क्षति पहुंचाया जाएगा वो सीधा जाएगा कब्रिस्तान में। इसलिए ऐसा सोचना भी गलत है। और जो भड़का रहे हैं जवानों को, भड़कते भड़काए थे रहे यहाँ जितने आए हैं यहाँ छत पहुंचाने के लिए, जब विवादित रामलला त्रिपाल में थे तब भी यहाँ आए थे और आए और सब सब यहाँ मारे गए और उनका कब्रिस्तान यहाँ बन गया। ऐसा जो भी इस विरोध में बोलेगा उसका केवल कब्रिस्तान बनेगा और कुछ नहीं बनेगा। रामलला के एक, एक इंच भी कोई भी क्षति नहीं हो सकती। भाजपा ने अपने घोषणा पत्र में घोषित किया, जिसका परिणाम यह है कि आज वो सत्ता में है। दो ही सांसद से होकर के आज 303 सांसद हैं। तो यह जलन है, जितने भी विपक्षी हैं सबको जलन है इनके सत्ता से, और इसीलिए वो उटपटांग बोलते हैं। और सही रूप यह है कि थोपा नहीं जाता, वो स्वयं श्रद्धा के केंद्र है भगवान राम। और ये, ये लाखों के लाखों रोज आकर के जो दर्शन कर रहे हैं, इनका कहाँ निमंत्रण दिया गया है, वो तो अपने श्रद्धा से आते हैं। भगवान राम के प्रति उनका विश्वास है, उनकी भक्ति है, इसलिए आ रहे हैं। जो कह रहे हैं थोपा जा रहा है, यह नहीं, ये एक सम्मानित होता है कि सम्मान पूर्वक उनको बुलाने का ये निमंत्रण पत्र भेजा जाता है, वो भेजा गया है। जो आए गए आ पाएंगे आए गए। उसके बाद प्रधानमंत्री जी स्वयं कहे कि इतनी भीड़ होगी, इसलिए अपने अपने घरों में दीपक जला करके और दीप उत्सव मनावें 22 तारीख को। तो इस तरह की जो बातें आ रही हैं और उटपटांग बातें बोल रहे हैं, वह उदित राज का जो सोच है वो बिल्कुल घटिया है सोच और बिल्कुल निकृष्ट सोच है। ऐसे सोच नहीं करना चाहिए। थोपा भक्ति थोपी नहीं जाती, भक्ति स्वयं उत्पन्न होती है।